Good morning dear students, welcome to SHREE B.L. MEMORIAL ACADEMY online platform. हमने पिछली क्लास में इस चैप्टर को रीड किया था। क्या किया था? इस चैप्टर को रीड किया था। चैप्टर का नाम था माई स्कूल। माई स्कूल के बारे में पढ़ा था। अब इसके अपन क्या करने जा रहे हैं, इसकी एक्सरसाइज करने जा रहे हैं। फर्स्ट एक्सरसाइज बी करने जा रहे हैं। एक्सरसाइज बी में लिखा हुआ है select the odd one out. इसमें वन ऑड आउट का अर्थ क्या होता है, ऑड वन आउट का अर्थ क्या होता है। इनमें तीन क्वेश्चन है जो आपको सेम होंगे और एक उसमें से अलग होगा, उसको आपको क्या करना है, राइट का निशान लगाना है। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन लिखा हुआ है things which you keep in your school bag. आपके स्कूल बैग में कौन-कौन सी चीजें होती हैं, आप कौन-कौन सी चीज अपने स्कूल बैग में रखते हो। तो सबसे पहले बुक्स, बुक्स अपन रखते हैं। फिर सेकंड लिखा हुआ है नोटबुक्स, नोटबुक्स भी रखते हैं। फिर थर्ड लिखा हुआ है क्रिकेट बैट और फोर्थ लिखा हुआ है पेंसिल बॉक्स, पेंसिल बॉक्स भी रखते हैं, लेकिन अपन क्रिकेट बैट नहीं रखते हैं ना, तो ये क्या होगा, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, ये होगा। तो इसके आगे आप क्या लगाओगे, राइट का निशान। सेकंड क्वेश्चन लिखा हुआ है people who work in a school. कौन, कौन से लोग, कितने लोग, कौन कौन से लोग होते हैं जो स्कूल में काम करते हैं। जैसे फर्स्ट है लाइब्रेरियन, लाइब्रेरियन होता है वो भी स्कूल में काम करता है। टीचर वो भी स्कूल में होते हैं। ग्रोसर, ग्रोसर नहीं होते हैं और प्रिंसिपल भी होता है। तो इसका ऑड वन क्या होगा, ग्रोसर। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखो क्या लिखा हुआ है, you learn these in your school. First लिखा हुआ है रीडिंग, रीडिंग अपन स्कूल से सीखते हैं। राइटिंग अपन स्कूल से सीखते हैं। गुड मैनर्स ये भी अपन स्कूल से सीखते हैं। लेकिन telling a lie, telling a lie का अर्थ क्या होता है, झूठ बोलना। झूठ बोलना अपन कभी भी स्कूल में नहीं सीखते हैं। ये बोलते हैं क्या आपको स्टाफ या टीचर ये बोलता है क्या आप झूठ बोलो, कभी नहीं बोलेगा। तो ये टेलिंग अ लाई क्या होगा, इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखो, क्वेश्चन नंबर सी क्या लिखा हुआ है, match the column. Match the column में सबसे फर्स्ट क्वेश्चन लिखा हुआ है हेड ऑफ द स्कूल। अपने स्कूल का हेड कौन होता है, प्रिंसिपल। तो आप किससे मिलान करोगे, प्रिंसिपल। अब प्रिंसिपल कहाँ लिखा हुआ है, P R I N C I P A L, principal. तो आप फोर्थ नंबर से इसको मिलान करोगे, किससे, ए को, किससे करोगे, फोर्थ नंबर से। सेकंड लिखा हुआ है issues you books to read. अपन इश्यूज कहाँ से करते हैं, बुक को इश्यू कहाँ से करते हैं, लाइब्रेरियन से। लाइब्रेरियन से किससे करते हैं, तो आप सेकंड वाले को किससे मिलान करोगे, थर्ड से। इसके आगे लिखोगे B, issues you books to read. अपन को, अ, बुक्स कहाँ से मिलती है, लाइब्रेरी से। और अपन को बुक्स इश्यू कौन कराता है, लाइब्रेरियन। तो ये आप किससे मिलान करोगे, लाइब्रेरियन से।
क्वेश्चन नंबर थर्ड लिखा हुआ है rings the bell. Rings the bell का अर्थ होता है बेल को कौन बजाता है? कौन बजाता है? पियोन। तो किससे मिलान करोगे? पियोन से। पियोन कहाँ लिखा हुआ है? फर्स्ट नंबर पे, P E O N, peon. तो इसके आगे आप क्या लिखोगे? सी। नंबर फोर्थ लिखा हुआ है cleans the classroom. Classroom को क्लीन साफ कौन करता है? स्वीपर। किससे मिलान करोगे? स्वीपर से। इसके आगे क्या लिखोगे? डी। सबको समझ आ गया होगा अच्छे से। और ये काम आपको नीट एंड क्लीन अपनी नोटबुक में करना है। Thank you.